स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge फैमिली में। दोस्तों यहाँ पर CHSL 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ था PAPER 1 का, जो मार्च में हुआ था, फिर बाद में सितंबर अक्टूबर के बीच में हुआ था, तो वो एग्ज़ाम अब फाइनली यहाँ पर उसका PAPER 1 का रिजल्ट आ चुका है। और रिजल्ट आपका यहाँ पर देखिए आपके सामने है, CUTOFF MARKS आ चुके हैं सारे आपके सर, सभी category wise CUTOFF MARKS आपके सामने हैं। यहाँ पर जैसे कि बता रखा है, देखिए एग्ज़ाम कब कब हुआ था, उसके बाद यहाँ पर सारी चीज़ें बता रखी है। और अब ये जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर सिलेक्ट होंगे वो PAPER 2 के लिए आप, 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 आप हो जाएंगे एलिजिबल और आपको अपीयर कर सकते हैं PAPER 2 Descriptive में। तो आप लोग ऐसे ही तैयारी करते रहिएगा आगे PAPER 2 के लिए। और यहाँ पर CUTOFF MARKS देख लीजिए, जितने भी फ्रेशर्स 2020 की CHSL exam देंगे, जिन्होंने अभी अभी फॉर्म फिलिंग की है, उनके लिए कट ऑफ देखना ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह से आगे भी प्रोसेस होगी, क्योंकि ये नॉर्मलाइजेशन वाला कट ऑफ है, नॉर्मलाइजेशन होके आया है, नॉर्मलाइज्ड हुआ है पूरा, इसीलिए यहाँ पर कट ऑफ आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। पहले अगर आप देख रहे होंगे तो 16-17 के कट ऑफ वो देख रहे होंगे तो उसके कंपेयर में आपको ज़्यादा दिखेगा, तो आप फ़र्क समझिएगा। पहले नॉर्मलाइजेशन नहीं होता था, अब नॉर्मलाइजेशन होता है, इसलिए कट ऑफ में काफ़ी आपको चेंजेस दिखेगा, तो उस अकॉर्डिंग देखेंगे, नहीं तो ऐसा मत सोचिएगा कि पहले इतना कम आता था और अब इतना ज़्यादा। तो यहाँ पर देखिए कट ऑफ आपके सामने कट ऑफ की लिस्ट है। तो आपका यूआर का जनरल का कट ऑफ आया 159.52440, ठीक है, इतने कैंडिडेट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं PAPER 2 के लिए। यहाँ पर एससी का कट ऑफ 136.10, यहाँ पर 7566 अवेलेबल कैंडिडेट्स। एसटी के लिए 127.32, ओबीसी के लिए 156.10, यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए 149.98 एंड यहाँ पर ईएसएम के लिए 87.32, ओएच के लिए 124.36, एचएच के लिए 81.08 एंड वीएच के लिए 123.78 एंड अदर पीडब्ल्यूडी के लिए 74.32। इस तरह से यहाँ पर टोटल कैंडिडेट्स आपके कितने हैं, 44,856 कैंडिडेट्स यहाँ पर अवेलेबल है। तो इस तरह से आगे इनकी प्रोसेस होगी। अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंडिडेट्स थे जिन्होंने यहाँ पर ट्वाइस यहाँ पर एग्जाम दिया था, उनको हटा दिया गया है, पूरा डिबार्ड उनके रोल नंबर आ चुके हैं। और यहाँ पर देखिए ये तीन कैंडिडेट्स हैं जिनका भी यहाँ पर इनको भी आप आगे फर्दर इनका the result of 3 candidate has not been processed, roll number of this candidates are this, ठीक है, उनको किसी रीजन से डिवाइड कर दिया गया है। और इसके साथ साथ आपको बताऊं तो ये कट ऑफ सिर्फ यहाँ पे L D C, J S A and P A S A का आया है, तो ये चीज़ समझिएगा कि इन्हीं का आया है और डी ई ओ का क्यों नहीं आया, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर साफ लिख रखा है कि यहाँ पर no vacancy has been reported for the post of D E O, यहाँ पर नो वैकेंसी, एक भी वैकेंसीज नहीं थी डी ई ओ पोस्ट के लिए। Therefore only one cut off, cut off has been fix by the commission, that is for L D C, J S A, P A and S A, ठीक है, तो इसलिए इन्होंने सिर्फ इसी का कट ऑफ दिया, डी ई ओ का कट ऑफ यहाँ पर नहीं आया।
तो ये चीज़ समझिएगा। तो इस तरह से आपके सामने सारा कट ऑफ है, ये इन्फॉर्मेशन मुझे शेयर करनी थी और आप लोगों को इसके अकॉर्डिंगली आगे की तैयारी करनी है, क्योंकि इसके आसपास ही आपका कट ऑफ इस बार भी रहेगा। तो पुराने कट ऑफ देखना भूल जाइए, कट ऑफ को एक्सपेक्टेशन भी कर रखना भी भूल जाइए, एक्सपेक्टेड सोचना भी भूल जाइए। आपको सिर्फ अपनी हंड्रेड परसेंट मेहनत रखनी है, वो रखनी है पैटर्न स्ट्रेटेजी के साथ, किस तरह से एग्जाम आता है, किस तरह से हमने हमारी तैयारी की है, किस तरह से हम फॉलो करेंगे उस प्रोसेस को, और किस तरह से हम वहाँ पर सारी चीज़ें हमारी पूरी टाइम टू टाइमली रहते रिवाइज करके पूरा एग्ज़ाम देंगे और पूरा हंड्रेड परसेंट देंगे और एक सीट के लिए देंगे, ठीक है। वो सोच के चलेंगे तो आप मेरिट लिस्ट में आएंगे, आप कट ऑफ लास्ट वाला कैंडिडेट नहीं होंगे जो लास्ट कैंडिडेट सिलेक्ट होता है, जो कि होता है CUTOFF MARKS पे, आप आएंगे टॉप मेरिट में, ठीक है, और अपनी मन चाही स्टेट आपको मिलेगी। इतना सब चाहिए तो आपको उस तरह सोचना होगा। एक्सपेक्टेड CUTOFF और ये जो प्रीवियस CUTOFF है ये सोचना बंद कर दीजिए, ठीक है, तभी आपका काम यहाँ पर पूरी तरह से हो पाएगा जो आप चाहते हैं, नहीं तो कहीं ना कहीं आप रह जाएंगे। आप अपनी स्टेट में नहीं मिलेगी, जॉब मिल गई लास्ट CUTOFF में, आपको स्टेट में काम नहीं मिलेगा, अपनी जो चाहते हैं जो आप पोस्ट वो नहीं मिलेगी। तो इस तरह से फिर आप सोचेंगे कि मैं फिर से एग्ज़ाम दूँ या नहीं दूँ या फिर यही कंटिन्यू करूँ। तो उससे बेटर ये है कि जो आप चाहते हैं वो चाहिए ना, तो मेरिट लाइए, ठीक है। तो सोच सोचिएगा इस चीज़ पर और उसी तरह से आप काम कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी जगह पर। एंड TELEGRAM GROUP अगर Join नहीं किया है तो TELEGRAM GROUP Join कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक है, कुछ भी चीज़ें पूछनी हो तो वहाँ पर आप आ सकते हैं या फिर अदर हैंडल्स पर भी आ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी जगह पर आपकी अपनी फैमिली में। जब तक ले चलता हूँ, विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।